हमने चार तारीख को गन्नौर थाना में इसकी शिकायत दी तो एएसआई सतीश और एएसआई रविंदर ने इनको, इन्होंने हमको भगा दिया वहाँ से। बोला तुमको ही झूठे केस में जो शीले की वाइफ सोनिया तुम्हारी झूठी रिपोर्ट दे के जा रखी है उसमें तुमको अंदर कर देंगे। ANIL VIJ साहब के पास पहुँचे। ANIL VIJ साहब ने हमारा बहुत ही साथ दिया है कि ये पुलिस प्रशासन के साथ ऐसे क्रिमिनल आदमी जो मिलकर इस ऐसी ऐसी घटनाओं को अंजाम देते रहेंगे तो हमारा, हम जैसे सर्विस करने वाले हम देश की सुरक्षा करें या यहाँ के सिस्टम से या क्रिमिनल आदमियों से लड़ें। हाँ जी, ये सुनील उर्फ शीला अपनी वाइफ के साथ हमारे घर पे आया था, जिसने मोनिका से राखी बंधवाई थी और पाँच सौ रुपये दिए थे। जैसे उसकी वाइफ के साथ एक आधी बार आता था हमारे घर पर तो बहन बोल के उसको बोलता था और बहन करके ही उसको साथ बातचीत करता था।
थाना
गन्नौर थाना पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की।
कोई कार्रवाई नहीं की।
सर ये
इन्हें बोले जाओ चाहे खट्टर तक जाओ चाहे मोदी तक जाओ, थारी कोई सुनवाई नहीं होगी, हमारी इतनी पावर है, हमारा कुछ नहीं कर सकते तुम।
तफ्तीश तो हमने ही करनी।
गुम्मड़ गांव की मोनिका को CANADA से बुलाकर गोली मारकर हत्या की। उसके बाद उसके शव को एक फार्म हाउस में खड्डा खोदकर दबाया गया और ये भिवानी पुलिस ने खुलासा किया पूरे मामले का। तब जब गुम्मड़ गांव के ही सुनील को गिरफ्तार किया गया तो पूरे मामले का खुलासा हुआ। मोनिका के भाई जो भारतीय सेना में तैनात हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं क्या पूरा मामला था, कैसे आप लोगों को पता चला था कि मोनिका की हत्या की गई है।
सर मैंने कुछ नहीं पता चला था, इसका मोनिका का सोशल मीडिया अकाउंट बंद हो गया था और सुनील ने मोनी ये बोला था मेरी मम्मी को कि मैंने मोनिका को नेपाल से CANADA बिठा दिया है और जो मेरे से गलती हुई है मैं उसको स्वीकार करता हूँ और क्या बोलते हैं स्वीकार करता हूँ और मोनिका तुम इसकी रिपोर्ट कहीं पर मत लिखवाना, मैं तुमसे मिलने के, मेरी मम्मी ने बोला कि, कि तुम मेरे घर आ जा या तुम्हारे घर आ जा, कहीं भी पंचायत कर ले और इस बैठ के इस बात का समाधान कर, तू लड़की हमारी मोनिका को दे दे, हमारी भी इज्जत रह जाएगी, तुम हमारी बहन को या हमारी लड़की को वापस दे दे या उसको CANADA वापस भेज दे।
हमारी भी इज्जत रह जाएगी, उसने वापिस भेज
उसने बोला कि मैंने नेपाल से मोनिका को CANADA भेज दिया और हमको मारने की साजिश बनाई उसने। उसमें मोनू वकील है जो अरुण पहल ये वेद का है जो ये, और उसके अन्य साथी सोनू चुलकाना, हरेंद्र पुगथड़ा और ये राजेश सन्नोप सतपा ओ रामफल गांव बांध का है जी। और इसके साथ एक संदीप है कड़खे का, वो है जी इन्वॉल्व, और इसके अन्य साथी भी हैं जो इसके, इसकी वाइफ सोनिया है इसमें मर्डर करवाने में, और इसका भाई छोटा संदीप और इसका काका धर्मवीर और उसका लड़का धर्मवीर का लड़का सुशील, ये इसमें शामिल हैं। और इसके अन्य साथी भी इसके गिरोह में शामिल हैं जिन्होंने मोनिका के साथ उसके साथ रेप हुआ। जब उसकी आवाज़ उसने उठाई और उसने कंप्लेंट करी, कंप्लेंट करने के बाद जो मोनिका के साथ मोनिका के साथ जो अत्याचार हो रहा था, जो नशीले पदार्थ पिला के उसको उसका बार बार रेप हो रहा था, उसकी आवाज़ उठाई तो मोनिका ने एक एफ I R करवाई कहीं, उसका हमें मोनिका ने नहीं बताया था कि कौन से, वो बता नहीं पाई थी हमसे। और ये मोनू वकील है जो गांव गुम्मड़ का ही है, वेद वकील का, इसने इस केस को पुलिस वालों की सहायता से मिलके इस केस को रफा दफा करवाया है और अपनी गाड़ियों में इसको मेरे भाई मौसी का लड़का जो मंजीत, उसको मारने के लिए सुशील और ये शिला, हरेंद्र पुगथड़ा और सरगथड़ बाबा, ये दोनों साथ मिलकर उसको मारने के लिए और मेरी मम्मी और मेरे परिवार को जान से मारने की कोशिश में।
प्रदीप, इसके संपर्क में कब आई थी, सुनील के संपर्क में मोनिका?
ये मोनिका
पहले भी नहीं सोलह तारीख
पहले भी नहीं की सर, ये आई थी जब
बैठाए पाछे पाँच
बिठाने के बाद हम एयरपोर्ट पे गए ना, एयरपोर्ट पे गए तब ये हमारे साथ ही गया था वहाँ पर।
हाँ।
और इस ये ये जो इसकी वाइफ है हमारे से दूध लेती थी और वो उसकी वाइफ को पता चला कि मोनिका कनाडा में जाके इसका भाई और ये दोनों कनाडा में जाके पढ़ाई करना चाहते हैं, विदेश में जाना चाहते हैं और वहाँ पर पढ़ाई करके उनकी फ़ाइल का पता चल गया था कि ऐसे ऐसे तैयारी कर रहे हैं मोनिका और इसका दोनों का IELTS क्लियर हो गया था।
फ़ाइल का पता लग गया था।
क्लियर होने के बाद सुनील ने और सुनील की वाइफ ने मोनिका का नंबर मेरी मम्मी से लेके या मोनिका से लेके, मेरी मम्मी का तो लिया नहीं, मोनिका का लिया और अपने हस्बैंड सुनील को दिया और वो उन दोनों ने एक साथ हमारे घर पर आना जाना शुरू कर दिया। और सुनील को उसकी वाइफ सोनिया हम मेरे भाई और मेरी बहन के साथ इकट्ठा जहाँ भी ये जाते उनको बहका के या फुसला के उनके साथ जाने एजेंट के पास गया, वहाँ से उसने कार्रवाई शुरू की है।
एजेंट के पास भी गए।
नकली पासपोर्ट बनवाया, नकली आधार कार्ड बनवाया और इसके बाद में मोनू वकील की सहायता से मोनिका कनाडा जाने के बाद उसने अपनी गर्लफ्रेंड जो हरप्रीत है, पंजाब की है, उसकी गर्लफ्रेंड के पास वहाँ पर हॉस्टल से हमने अपने पहले तो रिश्तेदारों के वहाँ छोड़ा था और फिर मोनिका को यहाँ बुलाने के बाद वापस वो वहाँ पर कनाडा को उसको तेईस जनवरी को भेज दिया।
हमना अपने हमना अपने उस पर छोड़ी थी।
तेईस जनवरी को भेजने के बाद मोनिका को हॉस्टल से उठवा कर अपनी फ्रेंड हरप्रीत थी जो पंजाब की है, उसकी ये मोनू वकील है जो इसकी गर्लफ्रेंड है, इसकी जानकारी है, उसके पास रखा और वहाँ पर से फिर मोनिका को कनाडा बुलाया।
पास
उसका दीप कौर है और वो कनाडा से मोनिका को जब दूसरी बार वापस यहाँ पर इंडिया बुलाया तो ये मोनू वकील ने अपनी जानकारी में पानीपत में मोनिका को रखा और उसके बाद में
इसकी हत्या कब की गई थी जब पता चला हो आप लोगों को?
इसकी जी जून में हत्या की गई थी की गई थी।
एक
और जब क्योंकि इसका हमने शक इसलिए हुआ कि ना तो वो शिला उससे बात करवा रहा था, उसका शारीरिक तौर पे शोषण किया गया है, उसको नशीले पदार्थ पिला के उसके साथ गैंग रेप हुए हैं और उसको बंदी बना के रख रखा है, ताले मार के रखा है।
एक महीना तो बंद बंधन राखी खूब पिटी है।
समालखा न्यू दुर्गा कॉलोनी में एक अमर सिंह सरपंच जिसका गली नंबर दस में पहला ही मकान है, उसके थर्ड या सेकंड फ्लोर पे उस पर ताला मार के रखे।
गन्नौर पुलिस ने कार्रवाई क्यों नहीं की थी, क्या कारण था पूरा?
ये गन्नौर पुलिस में कार्रवाई इसलिए नहीं की क्योंकि वह शराब के ठेकेदार हैं, ठेकेदार है वो शीला और उसके अन्य साथी जो काला है, ये जो ये इसके साथ मिलके ये मंथली पहुँचाते हैं यहाँ पर मंथली।
नहीं हुई थी। उनका रिश्तेदार, निजी रिश्तेदार,
और इसके इस थाने में निजी रिश्तेदार हैं, बुआ का लड़का है बुढ़श्याम से, एएसआई रविंदर और एएसआई सतीश जो इसमें केस में आईओ था, जिन्हें छब्बीस दस को हमने रिपोर्ट दी थी, उसमें हमारी कोई सुनवाई नहीं की गई।
बुआ का लड़का गुड़श्यामिया हमारी सुनाई
और अट्ठाईस दस को हम एसपी साहब से मिले, तभी भी उनके कहने पे भी इन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की। और उसके बाद तीन चार दिन के बाद हमारा दो तारीख को रात को साढ़े ग्यारह बजे साढ़े ग्यारह बजे रात को हमला होता है मेरे घर पे।
जीत दिए वहाँ चलता
और मेरी मम्मी उस टाइम पे अकेली थी। हमारे घर के कैमरे तोड़वाए जाते हैं और यहाँ पर हथियारों से लैस होकर तीन चार लड़के आते हैं जो हमारे दरवाजे खुलवाने की कोशिश करते हैं और मेरी मम्मी को जान से मारने की किया कि तुम अपनी रिपोर्ट उठा लो कि नहीं तो तुमको जान से मार देंगे हम। उसके बाद हमने चार तारीख को गन्नौर थाना में इसकी शिकायत दी तो एएसआई सतीश और एएसआई रविंदर ने इनको इन्होंने हमको भगा दिया वहाँ से। बोला तुमको ही झूठे केस में जो शीले की वाइफ सोनिया तुम्हारी झूठी रिपोर्ट दे के जा रखी है उसमें तुमको अंदर कर देंगे और तुम्हें या अन्य कोई तुम
उसके आदमी ने बका फुसला के
उसकी दी रिपोर्ट पे कार्रवाई कर देंगे हम कि तुमने शीले को मार दिया है और उस पर तीस लाख रुपए ले लिए हैं और तुम्हारी लड़की मरने तुमने ओ क्या बोलते हैं जिंदे जी के तो तुमने उसके पैसे ले लिए, तीस लाख पैसे ले लिए और मरने के बाद भी तुम तीस लाख रुपए चाहते हो।
जिंदे जी तो तीस लाख रुपए ले ये सतीश
जि,
फिर ये कार्रवाई कैसे हुई है पूरे मामले की, जिस तरह से पुलिस ने खुलासा किया है?
जिस तरह पुलिस ने खुलासा किया है कि सोलह दस को ना उस सोलह ग्यारह को जब हम गन्नौर थाने से
सोलह तारीख ने घर आने के
सोलह सोलह दस को सोलह ग्यारह को जब ये एसआई रविंदर एएसआई सतीश जो आईओ है ये हमारे घर आते हैं रात को करीब साढ़े आठ बजे और मेरे भाई और मेरी मम्मी थी, मेरी मम्मी घेर में थी और मेरा भाई यहाँ पर था जिस ये थोड़ा वो सादा व्यवहार का है और इस पे जबर ज़बरदस्ती उन्होंने ये बोला कि जिसमें रिपोर्ट में तुमने सिल्ले का और उसके अन्य साथियों का नाम दे रखे है उसको हटाते हुए जो हम जैसे बोलते हैं वैसे करो, अन्यथा नहीं तो तुम्हारे को कुछ को किसी भी केस में अंदर डाल देंगे, फिर तुम कर लेना, तुम चाहे खट्टर के पास चले जाओ चाहे तुम कहीं पर चले जाओ, तुम पे केस लगा देंगे और तुम किस कोई भी तुम्हारी सुनवाई नहीं करेगा।
विदेश में भी नहीं जा पाए, विदेश में भी नहीं जा सकते।
और
उसके बाद कहाँ पे कंप्लेंट दिया आपने?
हमने उसके बाद ANIL VIJ साहब के पास पहुँचे। ANIL VIJ साहब ने हमारा बहुत ही साथ दिया है और जिसमें ANIL VIJ साहब ने हमें आश्वासन दिया कि तुम्हारी केस की जांच मैं और कोई अन्य डिस्ट्रिक्ट से करवाऊंगा और यहाँ इनके निजी रिश्तेदार हैं, इनके जानकार हैं, तो मैं यहाँ से नहीं करवाऊंगा।
यहाँ यहाँ इनके रिश्तेदार हैं तो इनके जाने
फिर जांच हुई है ANIL VIJ के कहने के बाद?
हाँ जी, जांच हुई ANIL VIJ के कहने पे, ये भिवानी में जांच हुई जी। भिवानी में से ये टू ने, इसकी टीम ने और महिला थाना ने हमारा पूरा सहयोग किया जी और इसको सुनील को पकड़ा।
क्या मानते हो कि ANIL VIJ के दरबार में नहीं पहुंचते तो ये खुलासा होता?
नहीं सर, नहीं होता, क्योंकि इसके यहाँ पर लाइजेशन अफसरों के साथ ऐसे हैं कि ये किसी भी बात को, किसी भी मुद्दे को दबा सकता है। ये अपने क्राइम इतने सोची समझी साजिश से किया इसने मोनिका का मर्डर, जो इसके अन्य साथी इतनी सोची और इसके परिवार वालों ने ऐसी सोची समझी साजिश से इसका मर्डर किया है, किस किस का खुलासा नहीं होगा। और मेरी मौसी के लड़के मंजीत को मारने के लिए ये गोहाना गए और मेरे भाई का और मेरी मम्मी को मारने के लिए ये
क्या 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 कभी जो सुनील है, शीला है, ये कभी घर पे आया था मोनिका से राखी बंधवाने के लिए?
हाँ जी, ये सुनील उर्फ शीला अपनी वाइफ के साथ हमारे घर पे आया था, जिसने मोनिका से राखी बंधवाई थी और पाँच सौ रुपये दिए थे। जैसे उसकी वाइफ के साथ एक आधी बार आता था हमारे घर पर, तो बहन बोल के उसको बोलता था और बहन करके ही उसको साथ बातचीत करता था।
हमारे साथ मोनिका की मौसी भी मौजूद है। किस तरह से पता चला कि बेटी की हत्या कर शव को दबा दिया गया है? क्या ANIL VIJ के दरबार में जाने के बाद ही खुलासा हुआ है?
उस उसका फ़ोन बंद हो गया। ये लड़का चंडीगढ़ IELTS की तैयारी कर रहा था, छोटा बड़े वाला फौज में था, इसका पापा पुलिस में है और इसमें आरपीएफ में। और तो फिर ये लड़का आया, मैं बोली भाई बेबे का फ़ोन है बंद आवे है। और तो फिर यूँ बोला माँ चाल दरखास्त देंगे। मैं कहा चार महीने हो गए भाई बंद आए, फ़ोन बंद आवे है उसका। इसने चार महीने फिर हम दरखास्त दे आए, हमारी दरखास्त दर्ज नहीं की गई। और तो बोले वहाँ पर करवाओ रोहतक, यहाँ नहीं करेंगे। मैं बोली सतीश आई होते हैं कि मारे मेरे पास रहे थी, मैंने IELTS करवाया, मैंने पैसे लगाए, मैंने विदेश में खंदाई और मैं यहाँ दरखास्त दे रही हूँ, मैं दूँगी। उनके माँ बाप तही मैं क्या जवाब दूँ, उनकी लड़की कहाँ है, का क्या जवाब दूँ। और तो उन्होंने बोला है, तो उन्होंने बोला बेशक तो रख जाओ, नहीं हमारी सुनवाई करी और ना हम फिर हम अनिल भी उड़ गए, सोनीपत गए, सोनीपत देख आए, सोनीपत देख आए। फिर हमने सीम विंडो में लाई लगाई, फिर हमने पंचकूला लगाई महिला मंडल में। फिर उसने खूब तड़ा दिया, खूब कही, दो बार दो बार गए, दो बार हमारी बहुत सुनाई की, इनने सुनाई नहीं करी जो ये कर रहे थे गन्नौर थाने।
गन्नौर थाना पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की?
कोई कार्रवाई नहीं की।
सर ये
इन्हें बोले जाओ चाहे खट्टर तक जाओ चाहे मोदी तक जाओ, थारी कोई सुनाई नहीं होगी, हमारी इतनी पावर है, हमारा कुछ नहीं कर सकते तुम, कुछ नहीं बिगाड़
तफ्तीश तो हमने ही करनी।
फिर ANIL VIJ के दरबार में कब पहुंचे आप?
सकते।
तीन दिसंबर।
ने बोले तीन दिसंबर को पहुँचे हमने बोले अनपढ़ लुगाई है क्या जानती है तू, है ना, हम नहीं जानते तो इसको इसको भगाओ यहाँ से। फिर मेरे लड़का और मैं ये सोलह तारीख सोलह तारीख ने दरखास्त लिखवा के ले गया, सतीश आइयो और रविंद्र आइयो तो फिर मेरे मेरा लड़का गई अगले दिन, माँ का हमारी दरखास्त वापस दे दे, हम इस पर केस नहीं चाहते। तो वहाँ बाज के कागज़ ले आए काट काट के, यहाँ दस्तक कर दे, यहाँ दस्तक कर दे। मैं बोली घर करवा के ले आए तुम गुट्ठा लुआ ले आए, मैं बोली अनपढ़ हूँ और ई मैं गुट्ठा लाऊं को ना, या हमारी दरखास्त वापस दे दो और छब्बीस तारीख को दे रखी है हमने, उस पर हमारी कार्रवाई कर दो। या तो बोले इस पर कार्रवाई करांगे, नहीं चलेगी छब्बीस तारीख पे, इस पर चलेगा। और इस, कैसे कर दें, कैसे पता है थारे को मारने का।
फिर उसके बाद दरबार में कब पहुंचे थे ANIL VIJ के?
तीन दिसंबर को पहुँचे हम।
क्या क्या बातचीत हुई थी गृह मंत्री से आप लोगों की?
गृह मंत्री से बात हुई, पब्लिक बहुत ज़्यादा थी। गृह मंत्री से बात हुई कि इन्होंने बोला थारा केस यहाँ पे छोड़ू नहीं गा, इतनी जानकारी है, इतना पैसा दे रही हैं, तो हम दूसरा जिले में कर देंगे।
फिर अब कितने संतुष्ट हो जिस तरह से ANIL VIJ के कहने के बाद पूरे मामले का खुलासा हुआ, पूरे मामले से पर्दा उठा है।
फिर उन्होंने महिला मंडल में दे दिया, महिला मंडल में तो फिर हमने उस सी बी आई जांच चाहिए हमने, तो फिर एस एच ओ ने उसने एस एच ओ ने के पेश हुए भिवानी, एस एच ओ ने कह दिया मर्जी है थारी, दो टू में लो, उसने दो हाँ हाँ उन्हें दो तीन ब्रांच दे दिए, कोई से मैं करवा लो।
ये टू एस पी से मिले।
फिर हमने रविंदर बढ़िया आदमी बताया, रविंदर घनी बढ़िया आदमी है, सोनीपत का आ रहा है, इसने सारे एरिया का बेरा है, यू छोड़ेगा नहीं।
फिर अब पूरे मामले का खुलासा हुआ है, उसमें शव को भी दफनाया गया था, गोली मारकर उसकी हत्या की गई थी। हाँ। अब क्या मांग करते हो आप सरकार से या गृह मंत्री से?
हम ये तो लड़का बताएगा, मैं अनपढ़ हूँ, मेरे को
क्या मांग करते हो? अब हरियाणा गृह मंत्री से मिले थे, जिस तरह से पूरे मामले का खुलासा हुआ,
तो हम फांसी चाहते
हम सर ANIL VIJ साहब से ये मांग करते हैं कि सरकार से ये मांग कर, मांग करते हैं कि जी जो दोषी हैं इसमें उनको दंड दिया जाए और जो निर्दोषी हैं उनको निकाला जाए या वो कर किया जाए और हमको न्याय मिले।
निकाला जाए।
जो लड़की मोनिका है, मेरी सिस्टर है, जो मारी गई है, उसको न्याय मिले कि ये पुलिस प्रशासन के साथ ऐसे क्रिमिनल आदमी जो मिलकर इस ऐसी ऐसी घटनाओं को अंजाम देते रहेंगे तो हमारा, हम जैसे सर्विस करने वाले, हम देश की सुरक्षा करें या यहाँ के सिस्टम से या क्रिमिनल आदमियों से लड़ें।
क्या मानते हो कि जिस तरह से पुलिस से परेशान था पूरा परिवार, चक्कर काटते रहे, फिर ANIL VIJ के दरबार में पहुंचे, तब पूरे मामले का खुलासा हुआ है।
जी सर। सर जो ये सतीश आईओ है और रविंद्र आईओ है, ये थाने में जो जितने भी कर्मचारी है मेरे को मारने के लिए दौड़े और मेरे को अरेस्ट करने के लिए ये दौड़े वहाँ पर। इन्होंने मेरे को हथकड़ी लगाने की कोशिश की।
मैं बीच में थी, मैं थी
अब जो शव मिला था उसका पोस्टमार्टम हो गया है, उसका अंतिम संस्कार कर दिया,
जी जी सर। नहीं सर, उसका अंतिम संस्कार अभी नहीं किया सर,
क्या कारण है अभी तक क्यों नहीं किया?
क्योंकि सर इसमें जो दोषी हैं, इसमें दोषी हैं सर, जो उसके साथ अ, और शारीरिक शोषण हुआ है, जो उसका रेप हुआ, उसके गैंग रेप हुआ उसके साथ, मोनिका के साथ, उसको न्याय दिलाने के लिए सर अभी तक उसका अंतिम संस्कार नहीं किया है, क्योंकि दोषियों को सज़ा मिले इसलिए सर।
कब करोगे अंतिम संस्कार? जिस तरह से शव कहाँ पर सिविल हॉस्पिटल ही रखा है या घर ले आए हो?
नहीं सर, उसका सिविल हॉस्पिटल में ही रखा है सब। जब तक दोषियों को पुलिस नहीं पकड़ती है तब तक हम उसका अंतिम संस्कार नहीं करेंगे।
देखिए, परिवार में मोनिका के भाई हमारे साथ थे, उनका कहना है कि सो गन्नौर की पुलिस ने पूरे मामले में कोई कार्रवाई नहीं की। ANIL VIJ के दरबार में जाने के बाद पूरे मामले का खुलासा हुआ और इनका कहना जब तक उस शव का अंतिम संस्कार नहीं किया जाएगा, जब तक दोषियों को कड़ी कार्रवाई नहीं की जाएगी। और परिवार की मांग है कि जो दोषी हैं इस पूरे मामले में उनको फांसी की सजा हो। सोनीपत से पवन राठी, हरियाणा तक।